हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है CorelDRAW में एक फिंगरप्रिंट का लोगो डिज़ाइन कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है, अभी एक एलिप्स टूल लेता हूँ, लेके कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे ड्रैग किया मैंने, विथ साइज में आपको बताने जा रहा हूँ। तो पहले इसका जो विड्थ है इसको 120 बाय 120 देता हूँ, विड्थ और हाइट 120 रखा है मैंने। अभी इसको क्या है कंट्रोल सी कंट्रोल we करता हूँ तो कॉपी पेस्ट हो गया। तो अभी इसको क्या है का 10 बाय 10 एम एम रखता हूँ। अभी इसमें क्या है नंबर ऑफ सर्कल्स मुझे सेंटर में क्रिएट करना है, तो उसके लिए अभी ब्लेंड टूल में आता हूँ, यानी शैडो टूल में क्या है इधर ब्लेंड करके टूल है, इसको होल्ड करके इसे ड्रैग करना है। जैसे इधर स्नैप होता है क्लिक को छोड़ देना है। देखो अभी नंबर ऑफ सर्कल्स इधर क्रिएट हो गए। अभी अभी इसको देखो 10 स्टेप कर लेता हूँ। 10 स्टेप करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, ये पिक टूल सिलेक्टेड है। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर माउस राइट क्लिक करके इसको ब्रेक ब्लेंड अपार्ट बोलो आप, तो ये ब्रेक होता है। अभी देखो ये जो सेंटर में जो सर्कल से ये ग्रुप है, इसको भी क्या है राइट क्लिक करके अनग्रुप ऑल किया मैंने, तो सब अनग्रुप हुआ है। अभी अभी क्या है 6 सर्कल्स को सिलेक्ट करता हूँ मैं। अभी देखो फर्स्ट सर्कल सिलेक्ट हो गया, शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करना है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए सिलेक्ट करना है। 2 3 4 5 6 सर्कल्स को लेके अभी मैं क्या करता हूँ ऐसे ड्रैग करता हूँ, माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ दो आप, तो क्या होता है इधर कॉपी हो गया। अभी अभी इन सबको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके आपको क्या करना है कन्वर्ट टू कर्व करना है। कंट्रोल क्यू प्रेस करता हूँ तो कन्वर्ट टू कर्व हो गया। शेप टूल लेता हूँ, लेके इन सब पॉइंट्स को आपको सिलेक्ट करना है, ऐसे ड्रैग करो आप, इसमें जो भी यहाँ से ये सब क्या है पॉइंट सिलेक्टेड है अभी। अभी इसको क्या है ब्रेक करता हूँ मैं, ब्रेक करके इसको डिलीट करो आप, तो देखो इतना पोर्शन डिलीट हो गया। अभी ये सिलेक्टेड है, अभी यहाँ से ऐसे ड्रैग करता हूँ, ड्रैग करके यहाँ तक ले लो आप, इन सब पॉइंट्स को ऐसे सेलेक्ट करके और एक बार अभी डिलीट करता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। सो इसी तरह क्या है इन सब सर्कल को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके इसको भी क्या है कंट्रोल क्यू प्रेस करना है तो कन्वर्ट टू कर्व हो जाता है। अभी शेप टूल लेता हूँ, लेके इन सब पॉइंट्स को ऐसे जो बॉटम में पॉइंट्स है इन सबको सिलेक्ट किया मैंने। अभी इसको भी क्या है ब्रेक करता हूँ, ब्रेक करके इसको डिलीट करना है आपको। अभी फिर से क्या है ऐसे सिलेक्ट करके इसको भी क्या है डिलीट करता हूँ मैं। इतना डिलीट करने के बाद पिक टूल लेता हूँ। अभी देखो ये सब सिलेक्टेड है। अभी इस पॉइंट पे आता हूँ, नोड करके जैसे ही आता है इधर होल्ड करके ड्रैग करता हूँ, ड्रैग करके देखो अभी जैसे इधर स्नैप होता है माउस इधर क्या है क्लिक छोड़ देता हूँ मैं, तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी क्या है इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके वेल्ड कर लेता हूँ, यानी ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी अभी क्या है एक सर्कल मुझे ड्रॉ करना है इधर, तो उसके लिए एक बार इसको आप क्या करो डी सेलेक्ट करो, डी सेलेक्ट करके इधर क्या है एलिप्स टूल में थोड़ी देर तक होल्ड करो आप, तो ये ओपन होता है, यानी ये क्या है 3 पॉइंट एलिप्स टूल है, इसको लेता हूँ, लेके इधर जैसे ही नोड करके आता है इधर होल्ड करके इसे ड्रैग करो आप। अभी देखो जैसे ही इधर नोड आता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है, तो देखो ऐसे ओवल बन रहा है। अभी मैं क्या करता हूँ कंट्रोल को होल्ड करता हूँ तो ऐसे एग्जैक्ट सर्कल आ जाएगा। अभी इसको क्या है क्लिक करता हूँ मैं, तो देखो अभी ये सर्कल आ गया। अभी अभी जो भी सर्कल के बाहर जो लाइन्स है इसको रिमूव करना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इतना पोर्शन आप जूम कर लो। जूम करके अभी देखो इधर क्या है, क्रॉप टूल के अंदर क्या है, इधर थोड़ी देर तक होल्ड करो आप, जो भी हिडन टूल्स है ओपन होता है। अभी वर्चुअल सेगमेंट डिलीट करके है, इसमें आता हूँ। अभी इस एज पे आके इधर क्लिक करता हूँ मैं, तो वो लाइन क्या है इसे रिमूव हो जाएगा। एक एक करके आपको क्या है इसे रिमूव करना है। सो देखो अभी इतना रिमूव करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, पिक टूल लेता हूँ। पिक टूल लेके इस सर्कल को आप एक बार डीसेलेक्ट करके इसको सेलेक्ट करो, सेलेक्ट करके डिलीट करता हूँ मैं। अभी मुझे क्या करना है, इन लाइंस के बीच में कुछ गैप्स क्रिएट करना है, यानी कट करना है मुझे। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इसमें क्रॉप टूल के अंदर क्या है, इधर एरेजर है, सो इसको लेता हूँ। लेके इधर आप क्या करो, ऐसे आप ऐसे क्लिक करने से भी क्या है ऐसे एरेज हो जाएगा। सो अभी देखो आपको जहाँ पे एरेज करना है इसे आप एरेज कर सकते हैं। सो देखो अभी इस तरह क्या है इसे एरेज कर लेता हूँ मैं। अभी देखो इतना ऐसे एरेज करता हूँ मैं। सो इतना एरेज करने के बाद अभी क्या है, इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके थोड़ा लाइन का जो थिकनेस है इसको थोड़ा इंक्रीज करता हूँ मैं। समझो भी इसको एक टू पॉइंट किया मैंने, आपको जितना चाहिए उतना साइज आप रख सकते हैं। तो इस तरह क्या है आप एक फिंगरप्रिंट का लोगो डिज़ाइन आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।